दो कार चालक एक शहर से दो लंबवत पथों पर क्रमशः 20 किलोमीटर प्रति घंटे व 40 किलोमीटर प्रति घंटे पर चलते हैं। दूसरा कार चालक पहले की तुलना में एक घंटे बाद यात्रा शुरू करता है। क्या आप बता सकते हैं कि कितने समय बाद दोनों के बीच की दूरी 100 किलोमीटर हो जाएगी? प्रश्न को हल करते समय वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। आइए दी गई जानकारी को बीजगणितीय रूप में व्यक्त करते हैं। उम्मीद है कि आपने भी यही द्विघात समीकरण बनाई होगी। द्विघाती सूत्र का उपयोग कर चालक का समय ज्ञात करें। सबसे पहले हम साधारण द्विघात समीकरण से तुलना करके a, b व c के मान लिखेंगे, जहां a का मान 5, b का मान ऋणात्मक 8 तथा c का मान ऋणात्मक 21 है। सभी मानों को द्विघात सूत्र में रखकर हल करने पर धनात्मक चिन्ह लेने से हमें t का मान 3 व ऋणात्मक चिन्ह से t का मान ऋणात्मक एक दशमलव चार मिलता है। आप जानते हैं कि समय कभी ऋणात्मक नहीं होता, अतः t का मान तीन लेंगे, अर्थात पहले कार चालक को दूरी तय करने में तीन घंटे का समय लगेगा तथा दूसरा चालक जो पहले चालक की तुलना में एक घंटे देरी से चला उसको दो घंटे का समय लगा। अतः विकल्प तीन सही उत्तर है। यदि आपने विकल्प दो का चयन किया है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि जब आप द्विघाती सूत्र में a, b व c के मान द्विघात समीकरण एक से तुलना करके रखते हैं, तब आप इन मानों के साथ इनके चिन्ह लगाना भूल जाते हैं और प्रश्न को उन्हीं मानों के साथ हल कर देते हैं। यहाँ हमने b की घात दो घटा चार ए सी को हल किया तो मान शून्य से कम मिलता है, जिससे वास्तविक समय रियल Time प्राप्त नहीं होता, जिस कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। यदि आपने विकल्प एक का चयन किया है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि आपने द्विघाती सूत्र में ऋणात्मक b के स्थान पर धनात्मक b ही लिख दिया और उसी के आधार पर प्रश्न हल कर दिया।
जिस कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि इस उदाहरण में तीसरा विकल्प क्यों सही है और बाकी विकल्प क्यों गलत है।